digital updates में आपका स्वागत, अभिनंदन है। तो आज हम बात करेंगे touch Screen Laptop के बारे में। तो टच स्क्रीन हमारे फ़ोन और टैबलेट दोनों पर कब्जा कर चुका है, लेकिन क्या हमें अब laptop पर भी इसकी ज़रूरत आ गई है? किन के लिए ये ज़रूरी है? Touch Screen Laptop बहुत ही तरह तरह के खाम खूबियों के तरह हमारे पेश किया जाता है, लेकिन कुछ इसमें कमियाँ भी है, खामियाँ इसमें, तो उसके बारे में भी वीडियो में बात करेंगे। तो let's video start करते हैं।
Touch Screen Laptop में खूबियाँ और खामियाँ दोनों हैं। तो पहले हम खूबियों पर बात करते हैं। बेहतर touch screen. Touch screen laptop में आमतौर पर गैर टच स्क्रीन वेरिएंट की तुलना में बेहतर स्क्रीन होती है। यदि आपको चमक और रंग के मामले में हाई क्वालिटी स्क्रीन की ज़रूरत है तो Touch Screen Laptop पर विचार कर करना चाहिए। आसानी से नेविगेट करना बहुत तेज़ और आसान है, खासकर यदि आप स्मार्टफोन के आदी है। स्मार्टफोन उपभोक्ताओं को Touch Screen Laptop ज़्यादा सहज लगेगा। फील्ड कीबोर्ड विकल्प हो जाता है तो Touch Screen Laptop विकल्प के रूप में काम कर सकता है। यहाँ ऑन स्क्रीन कीबोर्ड आपको काम नहीं रोकेगा। डिजाइनर्स ज़्यादातर Touch Screen Laptop पसंद करते हैं क्योंकि इन पर स्केचिंग, ड्राइंग ड्राइंग और एनिमेटिंग आसानी से होती है। स्केच बनाने या फ़ोटो एडिट करने का काम इन पर आसानी से होता है। अब हम laptop की खामियों की बातें करेंगे। हालाँकि Touch Screen Laptop पर काम करना आसान होता है, लेकिन इन्हें लंबी अवधि के लिए इस्तेमाल करने के लिए आपके हाथ, आँख, गर्दन या पीठ में दर्द हो सकता है। Touch screen laptop in build laptop में आमतौर पर नॉन टच laptop की तुलना में कम बैटरी लाइफ होती है क्योंकि टच स्क्रीन डिजाइजर हमेशा उसमें चालू रहेगा। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि उसमें कम बैटरी लाइफ रहेगी। Touch Screen Laptop के लिए आपको अक्सर ज़्यादा कीमत देनी हो, होती है, इसलिए यदि आप बजट laptop की तलाश में है तो Touch Screen Laptop ना चुनें। Touch Screen Laptop में यदि कोई खराबी आ जाती है तो मरम्मत की लागत अधिक होती है। laptop पर टच स्क्रीन कार्यक्षमता इसके वजन को बढ़ाती है, जिससे इसे इधर उधर ले जाना कठिन हो जाता है। फाइनल लास्ट में हम बात करेंगे Touch Screen Laptop कलाकारों, ग्राफिक्स डिजाइनर, वीडियो संपादकों, वास्तुकारों और स्टूडेंट्स के लिए अच्छा होता है। हालाँकि टच स्क्रीन की कार्यक्षमता कंप्यूटर के वजन को बढ़ा सकती है।
I hope आपको सब कुछ समझ में आ चुका है, लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.